नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप सभी के समक्ष वैशाख मास के महात्म्य का आठवां भाग प्रस्तुत कर रही हूँ। आइए शुरू करते हैं। बोलो बांके बिहारी लाल की जय। जय श्री कृष्णा। जब ब्राह्मण धर्मवरण घर छोड़कर निकले तो उनके मन में बड़ा ही विस्मय हो रहा था। उन्होंने देखा मनुष्य पापाचार में प्रवृत्त होकर बड़े भयंकर और दुष्ट हो गए हैं। ब्राह्मण पाखंडी हो गए हैं। शूद्र संन्यास धारण करते हैं। पत्नी अपने पति से द्वेष रखती है। शिष्य गुरु से बैर करता है। सेवक स्वामी के और पुत्र पिता के घात में लगा हुआ है। ब्राह्मण शूद्र और गाय बकरियों के समान हो गई हैं। वेदों में गाथा की ही प्रधानता हो गई है। शुभ कर्म तो साधारण लौकिक कृत्यों के समान रह गए हैं। इनके प्रति किसी की महत्व बुद्धि नहीं है। भूत प्रेत और पिशाच आदि की उपासना होने लगी है। सब लोग मैथुन में आसक्त हैं और उसी के लिए अपने प्राण भी खो बैठते हैं। सभी झूठी गवाही देते हैं। मन में सदा छल और कपट भरा रहता है। कलयुग में सदा लोगों के मन में कुछ और, वाणी में कुछ तथा क्रिया में कुछ और ही देखा जाता है। सबकी विद्या किसी ना किसी स्वार्थ को लेकर ही होती है और केवल राजभवन में उसका आदर किया जाता है। संगीत आदि कलात्मक विद्याएं भी राजाओं को प्रिय हैं। इस घोर कलयुग में अधम मनुष्यों की पूजा होती है और श्रेष्ठ पुरुषों की अवहेलना की जाती है। वेदों के विद्वान ब्राह्मण दरिद्र रहते हैं। लोगों में प्राय ही भगवान की भक्ति नहीं होती। पुण्य क्षेत्रों में पाखंड बहुत अधिक हो गया है। शूद्र लोग जटाधारी तपस्वी बनकर धर्म की व्याख्या कर रहे हैं। सभी मनुष्य अल्पायु, दयाहीन और शठ होते हैं और सब के सब धर्म के व्याख्याता बन जाते हैं और दूसरों से कुछ लेने में ही उत्सव मानते हैं। सभी अपनी पूजा कराना चाहते हैं और व्यर्थ ही दूसरों की निंदा करते हैं। अपने घर आने पर सभी अपने स्वामी के दोषों की चर्चा करते हैं। कलयुग में लोग साधुओं को नहीं जानते, पापियों को ही आदर देते हैं। दुराग्रही लोग इतने दुराग्रही होते हैं कि साधु पुरुषों के एक दोष का भी जगह जगह ढिंडोरा पीटते हैं और पापियों के दोषों को गुण बताते हैं। गुणहीन मनुष्य दूसरों के गुणों को ना देखकर उनके दोष ही ग्रहण कर रहे हैं। जैसे पानी में रहने वाली जोंक प्राणियों का रक्त पीती है, जल नहीं पीती, उसी प्रकार जोंक के धर्म से संयुक्त होकर मनुष्य एक दूसरे का रक्त चूस रहे हैं। औषधियां शक्तिहीन हो गई हैं। ऋतुओं में उलटफेर हो गया है। सब राष्ट्रों में अकाल पड़ने लगा है। कन्या योग्य समय में संतानोत्पत्ति नहीं करती।
लोग नट और नर्तकों की विद्याओं से विशेष रूप से प्रेम करने लगे हैं। जो मनुष्य वेद वेदांतों की विद्याओं में तत्पर और अधिक गुणवान हैं, उन्हें अज्ञानी मनुष्य सेवक की दृष्टि से देखने लगे हैं। वह सब के सब भ्रष्ट हो गए हैं। कलयुग में लोग श्राद्ध कर्म का त्याग कर रहे हैं, वैदिक कर्मों को छोड़कर बैठ गए हैं। भगवान विष्णु का नाम तो उनकी जिह्वा पर आता ही नहीं है। सभी लोग श्रृंगार रस में आनंद का अनुभव करते हैं और उसी के गीत गाते हैं। यहाँ कभी भगवान विष्णु की सेवा नहीं देखी जाती, ना ही शास्त्रीय चर्चा होती है, ना कहीं यज्ञ की दीक्षा है, ना ही विचारों का लेश मात्र है, ना तीर्थ यात्रा है और ना ही दान धर्म देखे जा रहे हैं। यह कितनी आश्चर्य की बात है। इस प्रकार के मनुष्यों को देखकर ब्राह्मण धर्म वर्ण को बड़ा भय लगने लगा। वह पाप से कुल की हानि को होते हुए देखकर अत्यंत आश्चर्य से चकित होकर दूसरे द्वीप में चले गए। इस प्रकार वैशाख मास के महात्म्य का आठवां भाग पूर्ण हुआ। यदि आपको वैशाख मास के महात्म्य का आठवां भाग पसंद आया है तो कमेंट बॉक्स में ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः लिखना ना भूलें। आप सभी का हार्दिक धन्यवाद। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। जय श्री कृष्णा, जय माता दी।